जोदी आपनी एई गड़ो में एक्टा ओन्नो शादर चिकेन रेसिपी चान ताहले एई रेसिपीटा कोरे देख्ते पारें खुब कम समये एक्टा सम्पूर्णो ओन्नो शादर एई रेसिपीटा खुब कम उपकरोने एबं कम समय तो एड़ी हुए जाई इस गर्मी में अगर अलग ही स्वाद खे चिकेन रेसिपी अगर आप ठ्राई करना चाहते हैं तो महती कम इंब्रेडियंस और कम समय में आप इस रेसिपी को बना सकते हैं तो इस रेसिपी को देखने के लिए मेरे पूरी वीडियो स्किप ना करते हुए देखते रहिए और अगर आपको अच्छे लगे हो मेरे बागी के रेसिपी तो मेरे चैनल गौसिप आप समयल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि हर रोज मैं आपके लिए खुछ नखुछ नए रेसिपी चैनल गौसिप आप समयल के लाइक शाब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए प्रते दीजिए अमित अपनादे जन्नो नोतुन नोतुन रेसिपी नियांसते पाड़ी आज के सामर स्पेशल एक्टर रेसिपी कोरवो तो एखने चिकेन टाके दोई दिए मैरिनेट कोरे रेखेची आर एक्टर मोशला दिए सिक्रेट मोशला दिए एई पेश्टा बानानो रोले छे शेट आपना देर के पौरे बोल छी एश्रोंगे आर्की की लाग छे अपनाड़ा वीडियो टाके स्किप ना कोरे रानना ता देखते था कुरू यहाँ पर चिकेन को दही में मैरिनेट करके रखी हुँ और एक सिक अब बाग बाग देखते था को एक फोस्किप ना कोड़े लाइक शास्प्राइब आर शियार कोड़ा दाओ जाते प्रती दिन जार चार नोत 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 न वीडियो आमी आपड़ कोर्बो शब्तिके आगे चाते नोटिफिकेशन तुमादे रकाछे सोले जाए ताले कोड़ा ते शादा तेल गड़ोम कोड़े आदा रोशुन आर काचालाउंकार पेस्ट दिये दिलामी कराई में रिफाइन डॉयल गड़ोम करने के बाद अध्रक लहसुन और हरे मेर्च के जो पेस्ट थे वो दे दिया है जिंजर करली एंग छिली पेस्ट एक्ट भेजे निद्ध आवे तार पड़े इल पड़े दोई दिये मेरिनेट कुड़े राखा चिकेन ता दिये दिलाम दही से मेरिनेट किया हुआ चिकेन दे दिया है इवाडे नून दीच्छी स्वादानों सर नमक दे रही हुँ कि जो खुन जोन नो धाका दिये राखलम कुछ तेर के लिए धबकर रख दिया है ठाका खुले गोल मोरीज कुड़ो दिच्छी धब्तन खोलने के बाद ब्लैक पेपर पाउडर दे रही हुँ इवाडे शमन्नों चिनी भीलाम अब थोड़ा चिनी दे दिया है शर्बकेची भालो कोड़े मिक्स कोटची सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है एबाडे पाता शुद्दू गंधोराच लेबूर स्लाइस कोलो एके एके दिये दिच्छी आज टाखे कोमिये स्लाइस करा गंधोराच लेबूर एबाँ तार्शोंगे गंधोराच लेबूर जे पाता शीलो श्रेटा दिये दिलाम गंधोराच लेमन जो होते है निम्बू उसके बहुत ही अच्छी स्मेल रहते है तो उसके निम्बू और निम्बू के जो पत्ते होते है वो भी दे दिया है ऐसे स्लाइस करके अब धकन लगा रही हूँ अब दे चिकेन होएगा छे